प्यारे बच्चों, Hindi Madhyam की Pathshala यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, इस वीडियो में हम कक्षा दसवीं के गणित के ncert की exemplar बुक के अध्याय पाँच समांतर श्रेणियाँ यानी कि एपी की प्रश्नावली पाँच दशमलव एक जो कि mcq है यानी कि multiple choice question है यानी कि objective type question है, के प्रश्न ग्यारह को हल करेंगे। हमारे सामने mcq का प्रश्न ग्यारह है, multiple choice question है, ये objective type question है। प्रश्न ग्यारह में हमसे पूछा है, दो समांतर श्रेणियों का एक ही सर्वांतर है। दो समांतर श्रेणियां हैं, दो अलग अलग एपी हैं, परंतु उनका सर्वांतर डी जो है वो एक ही है, बराबर है मतलब। इनमें से एक का प्रथम पद माइनस एक है और दूसरी का प्रथम पद माइनस आठ है, तब इनके चौथे पदों का अंतर क्या होगा? विकल्प ए है माइनस एक, विकल्प बी है माइनस आठ, विकल्प सी है सात, विकल्प डी है माइनस नौ। तो हमें बताना है इन चारों में से कौन सा विकल्प सही होगा। बच्चों, देखने में बहुत खतरनाक है ये प्रश्न, पर बहुत ही आसान प्रश्न है। हम इसे हल करते जाएंगे और ये प्रश्न हल होता चला जाएगा। जो दिया गया उसको देख लेते हैं। दो समांतर श्रेणियों का एक ही सर्वांतर है, तो पहली समांतर श्रेणी का सर्वांतर डी वन है, अगर दूसरी का डी टू है समांतर श्रेणी का सर्वांतर, तो वो दोनों बराबर हैं, तो उन दोनों के सर्वांतर को हमने डी मान लिया। इनमें से जो प्रथम समांतर श्रेणी है, जो पहली समांतर श्रेणी है, उसका प्रथम पद माइनस एक है, तो ए वन बराबर ए बराबर माइनस एक मान लेते हैं। दूसरी श्रेणी है उसका प्रथम पद माइनस आठ है, दूसरी श्रेणी के प्रथम पद को हमने बी वन बराबर बी बराबर माइनस आठ जो दिया गया है लिख दिया। अब हम जानते हैं ए एन बराबर होता है A plus N minus one गुणा डी, तो ए फोर, क्योंकि चौथे पदों का अंतर पूछा है, तो ए फोर क्या होगा, ए ए कितना है हमारा माइनस एक, तो माइनस एक लिख दिया, plus N minus one, N क्या होगा, ए फोर है तो एन होगा चार, तो चार माइनस एक गुणा डी, तो ए फोर हमारा आ जाएगा बच्चों माइनस एक प्लस चार माइनस एक होता है तीन, तो तीन डी। अब इसी प्रकार हम बी एन निकाल लेते हैं। दूसरी समांतर श्रेणी का एनवा पद क्या होगा, उसका पहला पद प्लस एन माइनस वन गुणा सर्वांतर डी, तो बी एन बराबर B plus N minus one गुणा डी। तो दूसरी समांतर श्रेणी ए पी का चौथा पद क्या होगा, बी फोर, बी फोर क्या होगा, बी, बी कितना हमारा माइनस आठ, तो माइनस आठ plus N minus one, B four है चौथा पद है तो एन हो जाएगा चार, तो चार माइनस एक गुणा डी, तो बी फोर आ जाएगा हमारा माइनस आठ प्लस चार माइनस एक होता है तीन, तो तीन डी। तो अब ए फोर और बी फोर आ गए हमारे। हमसे पूछा है इनके चौथे पदों के बीच का अंतर, तो A four minus B four पूछा है, तो A four minus B four लिख देते हैं। ए फोर है माइनस एक प्लस तीन डी, वो लिख दिया, फिर माइनस का चिन्ह लगाया और बी फोर है माइनस आठ प्लस तीन डी, तो वो लिख दिया। अब बस इसको हल कर लेते हैं, तो A four minus B four बराबर आ जाएगा हमारा माइनस एक प्लस तीन डी, तो वही होगा, माइनस है ये और ये माइनस आठ है, तो माइनस माइनस प्लस आठ हो जाएगा। फिर ये माइनस है और ये तीन डी है और प्लस का, तो माइनस प्लस माइनस के तीन डी हो गए।
अब देखो प्लस तीन डी और माइनस तीन डी ये आपस में कट जाएंगे, थैंक यू वेरी मच हो जाएगा। तो A four minus B four कितना आ जाएगा, माइनस एक प्लस आठ, तो हमने लिख दिया माइनस एक प्लस आठ, आठ माइनस एक होता है सात, तो A four minus B four आ गया सात। तो हमारे इनके चौथे पदों के बीच का अंतर आ गया कितना, सात। कौन सा विकल्प हमें सात दे रहा है, विकल्प सी दे रहा है सात। तो हमारे इस प्रश्न का उत्तर होगा विकल्प सी सात। तो देखा कितना आसान था ये प्रश्न, बस जो हमें दिया गया था वो लिख लिया और हम प्रश्न को हल करते चले गए और हमें प्रश्न का उत्तर मिल गया। इस प्रश्न का उत्तर है विकल्प सी सात।
उम्मीद करते हैं बच्चों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको सब अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट में लिख के हमसे पूछ सकते हैं, आपको आपके कमेंट का रिप्लाई अवश्य मिलेगा। बच्चों अगर आपने अभी तक हमारे Hindi Madhyam Ki Pathshala यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इससे आपको क्या फ़ायदा होगा, जब भी हमारे चैनल पर कोई भी नया वीडियो आएगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा और जब भी आप यूट्यूब पर वीडियोस को सर्च करेंगे तो हमारे चैनल के वीडियोस आपको ऊपर नज़र आने लगेंगे। बच्चों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो अपने सभी दोस्तों के साथ हमारे वीडियो को शेयर कीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे और सभी जगह, जिससे Hindi madhyam के छात्रों का अधिक से अधिक लाभ हो सके। बच्चों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। और बच्चों अध्याय एक के सभी वीडियोस को देखने के लिए आप ऊपर आई बटन पर क्लिक कीजिए। आई बटन पर क्लिक करने से आपको अध्याय एक के सभी वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे। धन्यवाद बच्चों।